सुबह उठकर प्रति दिन नहाने की आदत अच्छी मानी जाती है लेकिन कुछ लोगों को गर्म पानी से नहाना पसंद होता है कई बार लोगों के मन में गर्म पानी से नहाने के फाइदे और नुकसान को लेकर संशे रहता है तो ऐसे में हम आज बात करेंगे गर्म पानी से नहाने के फाइदे और नुकसान के बारे में गर्म पानी से नहाने के फाइदे यहां हम बात करेंगे गर्म पानी से नहाने के फाइदे की लेकिन ध्यान रहे पानी बेहत गर्म नहीं होना चाहिए गर्म पानी से नहाने से होने वाले स्वास्त लाब क्या है? पहला है blood circulation बढ़ाने में सहायक गर्म पानी से नहाने के फायदे में सबसे पहले बात करेंगे blood circulation की hot water foot water therapy पर हुए एक अध्यन के अनुसार गर्म पानी में करीब 10-15 मिनट तक पैर रखने से ब्लड सर्कुलेशन में सुधार देखने को मिल सकता है हाइडरो थेरेपी यानी जल उपचार चिकित्सा के जरिये भी शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ावा मिलता है हाइडो थेरेपी में पानी के बिभिन गुणों का उपियोग रोगों के उपचार के लिए किया जाता है इसमें गर्म पानी से स्नान, स्पा शामिल है ऐसे में माना जा सकता है कि गर्म पाने से नहाने के फायदे से blood circulation में सुधार देखने को मिल सकता है दूसरा है नींद से जुरी शमस्या में राहत नींद ना आने की समस्या में गर्म पाने से नहाने के फायदे देखे जा सकते हैं अध्यन की माने तो गर्म पानी में कुछ समय के लिए पैर रखने से नींद से जुरी परिशानी से राहत मिल सकती है साथ ही गर्म पानी से नहाने के बाद भी नींद की गुणवत्ता में सुधार देखने को मिला बुजुर्गों में गर्म पानी से लिए गए फुट बात से नींद ना आने की समस्या में कमी आई इस आधार पर माना जा सकता है कि नींद से जुरी समस्या में गर्म पानी से नहाने के फाइदे देखे जा सकते हैं तीसरा है सिरदर्द में राहत एक रिसर्च में बताया गया है कि तनाव के कारण होने बाले सिरदर्द से राहत पाने के लिए गर्म पानी का स्नान लावकारी हो सकता है एक अन्य सरकारी वेबसाइट में भी सिरदर्द से रहत पानी के लिए गर्म पानी से स्नान करनी की सलाह दी गई है इस अधार पर माना जा सकता है कि गर्म पानी से नहाने के फायदे सिरदर्द से रहत दिलाने में हो सकते हैं फोर्थ है मांस्पेशियों के दर्द में आराम एक शोध की माने तो contrast water therapy से मांस्पेशियों के दर्द से आराम मिल सकता है रिसर्च में बताया गया है कि exercise से पहले गर्म पानी में 45 मिनट के लिए पैड डालने से मांस्पेशियों में दर्द से रहत मिलती है ऐसे में माना जा सकता है कि exercise के बाद होने वाली मांस्पेशियों के दर्द में गर्म पानी से नहाने के फायदे हो सकते हैं पांचवा है तवचा के लिए फायदे मन्द गर्म पानी के फायदे वो नुक्सान दोनों ही है दरसल तवचा पर गर्म पानी के स्टीम्स लेने से पोर्स खुल जाते हैं जिन से पसीना निकलता है पसीने के साथ ही इससे तवचा को नुकसान पहुचाने वाले हानिकारक वो विशाक्त पदार्थों को भी बाहर निकाने में मदद मिल सकती है इस अधार पर माना जा सकता है कि गर्म पानी से नहाने से तवचा समबंदी कुछ समस्या में राहत मिल सकती है दरसल नहाते समय चेहरे को भाप मिलती है बस ध्यान दें कि चेहरे पर भाप ले सकते हैं लेकिन उसे गर्म पानी से धोए नहीं ऐसा करने से स्कीन को नुकसान पहुँच सकता है हाँ गुनगुने पानी से चेहरे को धो सकते है छठा है बालों के लिए माना जाता है कि गुनगुने पानी से बाल धोने से या क्यूटिकल्स को बंद करने और नमी को बढ़करार रखने में मदद कर सकता है जिससे बाल चमकदार और मुलायम होंगे साथ ही तैलिये स्केल्प को भी अच्छे से साफ करने में सहायक हो सकता है हलांकि इससे चुड़े सटिक अध्यन मौजूद नहीं है गर्म पानी से नहाने के नुकसान गर्म पानी से नहाने के फाइदे और नुकसान दोनों ही हो सकते है फाइदों के बारे में तो हमने बात कर ली अब बात करते हैं नुकसान के बारे में शोध की माने तो गर्वती महिलाओं को प्रारंभिक समय में लंबे समय तक एक से अधिक बार गरम पानी से नहाना नुकसान दे हो सकता है। ऐसा करने से बच्चे में एनेस्थली जन्म दोश यानि मस्तिस्क का पूरी तरह से विक्षित ना होना और गैस्ट्रो सिक्सिस का खत्रा बढ़ सकता है। गर्म पानी से नहाने से रक्त चाप में कमी देखने को मिलती है। ऐसे में जिनका रक्त चाप कम होता है उन्हें गर्म पानी से नहाने से परहेज करना चाहिए। गर्बती महिलाओं को सीर के उपर से गर्म पानी से स्नान करने से मिर्गी का दोरा पढ़ने का जोखिम बढ़ सकता है ऐसे में सीधे सीर पर गर्म पानी ना डाले अब आप गर्म पानी से नहाने के फाइदे अच्छे से समझ गए होंगे यहां कुछ गर्म पानी से नहाने के नुकसान भी बताए गए हैं जिने ध्यान में रखते हुए गर्म पानी से नहाने के लाब प्राप्त किये जा सकते हैं बस इस बात का ध्यान रखना होगा कि पानी का तापमान बेहत अधिक ना हो शिर्फ शरीर को सहन होने योग्य वह गुंगुने पाने से ही नहाएं उमीद है आपको ये जानकारी helpful लगी हो ऐसे ही health related सभी जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें Info Hub YouTube चैनल अगर आप इसे Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को follow कर ले और अपने health और lifestyle को update रखने के लिए विजिट करें हमारी website infohub4.com